Homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूँ। आज जो है हम अपडेट देने वाले हैं बिहार तकनीकी सेवा आयोग के 3270 पदों पर भर्ती के लिए जो है अभी अपडेट आ रही है, क्योंकि काफ़ी समय बीत चुका है, अभी तक जो है इस पर भर्ती नहीं है। बत्तीस सौ सत्तर आयुष के पदों पर जो अस्थायी नियुक्ति का रास्ता है वो अभी तक साफ नहीं हो पाया है और कुल मिला के अगर देखा जाए तो दो से तीन साल का समय इसमें बीत चुका है। अब इसको लेके जो है आयुष मेडिकल सर्विस एसोसिएशन की जो भर्ती है उसको लेकर के एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर जयशंकर प्रसाद, उपाध्यक्ष डॉक्टर एस ए ए कादरी और सचिव डॉक्टर सुशील कुमार झा और आदि लोगों ने कहा कि विभाग द्वारा बीटीएससी को न्यायालय के आदेश के बावजूद कोई दिशा निर्देश नहीं दिया गया, इस कारण अस्थायी नियुक्ति प्रक्रिया लंबित है। संघ ने उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव से मामले में कहा कि तेजस्वी यादव जी मामले में देखें और शीघ्र ही नियुक्ति का आग्रह किया गया उनसे कि जल्द से जल्द इसकी नियुक्ति कराई जाए। अगर ऐसा नहीं होता, एक माह के अंदर नहीं होता है, तो संघ जो है इसके लिए आंदोलन की चेतावनी दे रहा है और आंदोलन के लिए शुरुआत करने वाला है, जैसे कि 17 सितंबर को काला बिल्ला लगाकर कार्य करने और 26 सितंबर को कलम बंद हड़ताल होगा और 8 अक्टूबर को कैंडल मार्च किया जाएगा। और कुल मिला के अगर फिर भी मामले का निस्तारण नहीं होता है तो 10 अक्टूबर को बीटीएससी का घेराव किया जाएगा, यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग का घेराव किया जाएगा, जिससे कि जल्द से जल्द नियुक्ति का रास्ता साफ हो सके, क्योंकि बहुत समय बीत चुका है और बिहार तकनीकी से तकनीकी सेवा आयोग में अभी तक भर्ती के मामले में कोई भी जानकारी नहीं हुई है कि कब तक भर्ती होगी या कोई ऑफिशियल जानकारी अब तक नहीं हो पाई है। तो इस बारे में अब जो है संघ के लोग बहुत जल्द ही कुल मिला के 10 अक्टूबर को घेराव करेंगे। तो अब ये देखना है कि इसको लेके बिहार तकनीकी सेवा आयोग क्या करती है, कब तक रिजल्ट जारी करती है। आगे हम आपको इसके अपडेट के बारे में और भी जानकारी देंगे। आप जो है homeo reader को देखते रहिए। आपको homeo reader पे ये जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए और साथ में हम आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आप हमारे होम्यो चैनल के homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो homoeo reader के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिए। और साथ में हम आपको ये बात बताना चाहते हैं कि लखनऊ में आगामी नवंबर में पाँच छः सितंबर को एक सेमिनार का आयोजन किया जा रहा है और उस सेमिनार में जो है होम्योपैथी के पुरोधा डॉक्टर फारूक जे मास्टर और भी अनेक लोग जो है शामिल हो रहे हैं। तो आप उस सेमिनार का हिस्सा बनिए और उस सेमिनार में पार्टिसिपेट करिए और रजिस्ट्रेशन कराइए। उसकी जानकारी आगे जो है आपको स्लाइड के माध्यम से दी जाएगी। उसमें मोबाइल नंबर है, आप उस पर संपर्क करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो ये एक जानकारी है, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए। Homoeo Reader देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।